सो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे Yamaha की R125 के बारे में। इस बाइक का नेक्स्ट जनरेशन मॉडल 2023 मॉडल रिवील हो गया है। सो बाइक के अंदर कैसे फीचर्स अपग्रेड हुए हैं, क्या इस बाइक के अंदर चेंजेस हुए हैं और क्या ये बाइक इंडिया में आ सकती है, इंडिया में अगर आती है तो क्या इस बाइक का प्राइस होगा और कब तक ये बाइक इंडिया में आ सकती है, इन सभी डिटेल्स के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। सो अगर आपको Yamaha की R125 के बारे में जानना है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। दोस्तों, Yamaha की R125 international two wheeler market में अवेलेबल है, जो कि एक काफ़ी अच्छी फुल्ली फेयर्ड स्पोर्ट्स सेगमेंट की बाइक है। बाइक के ओवरऑल लुक्स, डिजाइन और स्टाइल काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और Yamaha ने इस बाइक के 2023 मॉडल यानी कि नेक्स्ट जनरेशन मॉडल के अंदर बाइक के ओवरऑल लुक्स को भी चेंज कर दिया है और बाइक के अंदर काफ़ी सारे अच्छे फीचर्स दे दिए हैं। ये बाइक पहले भी अपनी सेगमेंट में काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी, लेकिन अब ये बाइक अपनी सेगमेंट में सबसे बेस्ट बन चुकी है। सो चेंजेस के बारे में बात करते हैं कि Yamaha ने इस बाइक के अंदर क्या-क्या फीचर्स एडअप किए हैं। तो देखो यार, सबसे पहले इस बाइक के अंदर Yamaha ने इस बाइक के फ्रंट लुक्स को बिल्कुल ही चेंज कर दिया है। इस बाइक का फ्रंट लुक बिल्कुल एकदम R7 और R15 से इंस्पायर्ड है। बाइक के अंदर फ्रंट में एलईडी प्रोजेक्टर हेडलाइट है with day time running LED DRLs। Bike का फ्रंट लुक एकदम बिल्कुल R7 के जैसा है और फ्रंट से देखने में बाइक एकदम सुपर बाइक के जैसी लगती है। एलईडी DRLs का डिजाइन काफी प्यारा है। बाइक के अंदर फ्रंट में काफी अच्छी लार्ज विंड स्क्रीन है और फ्रंट से बाइक के लुक्स काफी अच्छे आ रहे हैं। देखने में ये बाइक बिल्कुल एकदम R15 के जैसी ही लग रही है और साथ ही Yamaha ने MT 125 के जैसे ही इस बाइक के अंदर भी 5 इंच का TFT कलर डिस्प्ले वाला फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल भी दे दिया है, जिसके अंदर सारे फीचर्स फुली डिजिटल हैं और बाइक का इंस्ट्रूमेंट कंसोल पहले वाले कंसोल से काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और इसके अंदर फीचर्स भी बहुत बेटर हैं। इंस्ट्रूमेंट कंसोल के अंदर स्मार्टफोन कनेक्टिविटी वाले फीचर्स भी दिए गए हैं और बाइक के अंदर R1 के जैसे क्लिप ऑन टाइप के हैंडल बार दिए गए और वैसे ही टाइप के स्विच गियर्स दिए गए हैं। सो लुक्स के मामले में तो बाइक एकदम सुपर बाइक के जैसी बन चुकी है और ये बाइक वही सेम डेल्टा बॉक्स फ्रेम पे बेस्ड है और साथ ही Yamaha ने अब इस बाइक के अंदर ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम भी दे दिया है और एक ऑप्शनल क्विक शिफ्टर भी है। सो बाइक में TFT कलर डिस्प्ले वाला इंस्ट्रूमेंट कंसोल आ चुका है, न्यूली डिजाइंड फ्रंट लुक भी आ गया है, ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम भी आ गया है और साथ में एक ऑप्शनल क्विक शिफ्टर भी आ गया है। और साथ ही दोस्तों Yamaha ने इस बाइक के अंदर अब इंटरनेशनल टू व्हीलर मार्केट में ड्यूअल चैनल ABS भी ऑफर कर दिया है। बाइक में हंड्रेड अपॉन एट्टी सेक्शन का फ्रंट टायर है, वन फोर्टी अपॉन सेवेंटी सेक्शन का रियर टायर है, जो कि मिशलिन के पायलट स्ट्रीट टायर्स हैं। R one five V four, R one five M के जैसे ही इस बाइक के अंदर भी असिस्ट एंड स्लिपर क्लच है और बाइक के अंदर वेरिएबल वाल्व एक्चुएशन टेक्नोलॉजी भी है, जिसकी वजह से इस बाइक की भी ओवरऑल परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। बाकी बाइक के अंदर वही सेम 125 सीसी का 4 stroke single cylinder liquid cooled engine है, जिसकी पावर है 15 PS और टॉर्क आउटपुट है 11.5 न्यूटन मीटर। बाइक के अंदर 6 स्पीड गियर बॉक्स है। सो मैकेनिकली बाइक के अंदर कोई भी डिफरेंस नहीं है। और बाइक के अंदर फ्रंट में वही सेम 41 mm के KYB premium upside down front forks हैं और रियर में pre load adjustable monoshock suspension है। 292 mm की फ्रंट डिस्क ब्रेक है 220 mm की रियर डिस्क ब्रेक है। फ्रंट में रेडियली माउंटेड ब्रेक कैलिपर्स हैं और बाइक के अंदर अब स्टैंडर्ड डुअल चैनल एबीएस भी आ गया है। बाइक का राइडिंग पोस्चर R15 V4 के जैसे ही काफी अग्रेसिव है और अपनी सेगमेंट के अंदर ये bike one of the best looking machine है। बाइक का वेट है 144 kg, फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 11 लीटर्स की, सीट हाइट है 820 mm और ग्राउंड क्लियरेंस है 160 mm। सो दोस्तों Yamaha की R125 के 2023 मॉडल के अंदर काफ़ी सारे फीचर्स आ चुके हैं और बाइक के ओवरऑल लुक्स, डिजाइन और स्टाइल भी पहले के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा अच्छे हो गए हैं। लेकिन अब फाइनली बात करते हैं कि ये बाइक इंडिया में आएगी या नहीं आएगी और अगर इंडिया में ये बाइक आती है तो क्या इस बाइक का प्राइस होगा। तो देखो यार, इंडियन टू व्हीलर मार्केट में करंटली 150 160 सीसी सेगमेंट की बाइक्स के प्राइस अभी काफ़ी ज़्यादा हो गए हैं। R one five V four, R one five M का एक शोरूम प्राइस काफ़ी ज़्यादा हो चुका है। अगर आप R one five V four purchase करने के लिए जाते हो तो आपको दो लाख दस हज़ार रुपये के आसपास प्राइस देना पड़ेगा। सो मार्केट में बाइक्स के प्राइस काफ़ी ज़्यादा हो चुके हैं, इसीलिए इंडियन टू व्हीलर मार्केट में करंटली 125 सीसी बाइक्स की डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। 125 सीसी सेगमेंट में कम्यूटर टाइप की बाइक्स तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं, लेकिन 125 सीसी सेगमेंट के अंदर KTM की RC 125 काफ़ी अच्छी बाइक है, लेकिन उस बाइक का प्राइस काफ़ी ज़्यादा है। सो Yamaha के पास काफ़ी अच्छा मौका है R125 को इंडियन टू व्हीलर मार्केट में इंट्रोड्यूस करने का, क्योंकि ये बाइक इंडियन टू व्हीलर मार्केट में एक बेंचमार्क सेट कर सकती है, क्योंकि सेगमेंट के अकॉर्डिंग इस बाइक की माइलेज भी काफ़ी अच्छी है, परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी है, बाइक के अंदर फीचर्स भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और इस बाइक का ex showroom price R C one twenty five से तो कम ही रहेगा। इसीलिए ये bike Indian two wheeler market में काफ़ी अच्छे से परफॉर्म कर सकती है और दोस्तों इसी वजह से इस बाइक के लॉन्च होने के चांसेस 2023 में बढ़ जाते हैं। Yamaha इस बाइक को 2023 में लेके आ सकती है और अगर ये बाइक इंडिया में आती है तो इसका एक्स शोरूम प्राइस एक लाख चालीस हजार रुपए के आसपास देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों Yamaha की तरफ से अभी तक इस बाइक के लॉन्च के बारे में कोई भी अपडेट नहीं है, लेकिन 2023 में इस बाइक के इंडिया में लॉन्च होने के चांसेस काफी ज्यादा हैं। और अगर आप इस बाइक का वेट कर रहे हो तो comment बॉक्स में जरूर बताना। अभी ये bike international two wheeler market में लॉन्च हुई है और नेक्स्ट ईयर ये बाइक इंडिया में भी आ सकती है। सो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर कुछ भी इस वीडियो में आपको अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर देना। चैनल को Subscribe नहीं कर रखा है तो Subscribe कर सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then ride safe, drive safe.